मानसून की विदाई होगी इस बार देरी से। जी हाँ, मानसून एक बार फिर से सक्रिय होता दिखाई दे रहा है। बात हरियाणा की की जाए तो हरियाणा में मानसून एक बार फिर से वापसी कर चुका है। मौसम विशेषज्ञों के अनुसार 17 सितंबर तक प्रदेश में कहीं हल्की तो कहीं भारी बारिश होने की संभावना है। हालाँकि 18 सितंबर को बंगाल की खाड़ी में एक कम दबाव का क्षेत्र बनेगा, जिसका असर हरियाणा प्रदेश पर पड़ने की संभावना है। वहीं राजस्थान में भी मानसून सक्रिय हुआ है। बरसात का ये दौर 15 सितंबर के बाद भी जारी रहने की संभावना है। ऐसे में माना जा रहा है कि मानसून की विदाई इस बार देरी से हो सकती है। 15 सितंबर को पूर्वी राजस्थान के कोटा, भरतपुर संभाग के जिलों में एक दो स्थानों पर अति भारी बरसात की संभावना है। प्रदेश के सात जिलों बारां, बूंदी, चित्तौड़गढ़, झालावाड़, कोटा, प्रतापगढ़, सवाई माधोपुर में अति भारी बरसात का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं नौ जिलों में भारी बरसात का येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। राज्य के अधिकांश स्थानों पर 17 सितंबर से भारी बरसात की गतिविधियों में गिरावट होने की संभावना है। बात मध्य प्रदेश की की जाए तो मध्य प्रदेश की राजधानी सहित प्रदेश के कई हिस्सों में इन दिनों बारिश का सिलसिला जारी है। पिछले दो दिनों से कई हिस्सों में बारिश हो रही है। मध्य प्रदेश के कुछ जिलों में जहां मानसून की वापसी देखी जा रही है तो वहीं कुछ जिले ऐसे भी हैं जहां के नदी नाले इन दिनों उफान पर हैं। मौसम जानकारों की माने तो मध्य प्रदेश के मध्य पश्चिमी व उत्तरी क्षेत्रों में 14 से 15 सितंबर तक बारिश की स्थिति बनी हुई है। वहीं इसके बाद दो से तीन दिन सामान्यता रहने के बाद एक बार फिर से राजधानी भोपाल और उसके आसपास के इलाकों में तेज बारिश का अनुमान लगाया गया है। Bureau report, market times TV.